तो नमस्त्ता दोसों और मेरा नाम राग्वेंद और मैं ए-tex शूट से बात करता हूं आज मैं जो टॉपिक वीडियो ले कर गया हूँ वीडियो होने वला है यह मारा देमो क्लास का तीसरा लेसन है दोस्तों यह जो मैं वीडियो लेकर करके हैं यह हमारा मुबाइल फोन रिपेरिंग के उपर चेकिंग उपर हमारा डेमो क्लास का तीसरा वीडियो है और मैंने आपको बताया कि मैं वीडियो का मादम से कम 15-20 वीडियो मैं आपको देने वाला हूं जो हम लोग क्लास में बच्चों को सिखाते हैं और जो हमारे ऐसे बच्चे हैं यह वीडियो में उन बच्चों के लिए उन और बैच्छे से देना चाहता हूं जो लोग ऐसे हैं जो आज अपनी मुबाइल फोन रिपेरिंग के दुकान चला रहे हैं लेकिन आज वो मुबाइल फोन रिपेरिंग के नाम पर सिर्फ दोस्त मल्टी मेटर को चलाना नहीं आता सिर्फ मुबाइल फोन में कामबो यू आई तक ही रह करके वो सीमित हो गये हैं या मुबाइल फोन के अंदर जो बेसिकली जो प्रोब्लम आ रहे हैं उन ही को रिपेर कर रहे हैं और दोस्त मैं आपको यह भी बात कहना चाहता हूं कि हमारे इस वीडियो के मार्दम से बहुत ऐसे स्टुडेंट हैं वो लोग भी सीखने वाले हैं यह आपना खिसी मोबाइल फोन रिपेरिंग के कान सीख रहा थे हमिणski के नियुकों इसे मोबाइल फोन ठीक हो रहा हैна काम जाले है एक आद मोबाइल फोन में गे डालते हैं तो थोटा बहुत ऐसा काम कर रहा है भ सो उसी को आपने दिल को संतुष्टी दे रहेंगे है यही repairing है, लेकिन मैं आपको बताओ, वो repairing actual में है, वो repairing के नाम पे सिर्फ क्या है, दिखावा है, छलावा है, अगर आप repairing करना चाहते हैं, रोपेरい में master बनना चाहते हैं, तो दोस्त आपको motherboard पकणना पड़ेगा और motherboard की checking सीखने पड़ेगी अगर आप जब तक आपको motherboard की checking नहीं आएगी motherboard की repairing नहीं आएगी तब तक आप mobile phone के नाम पर सिर्फ M तक भी पूरा नहीं जानते हैं mobile phone की तो बाठ चोड़ों अगर आप mobile phone रिपेरिंग में complete अगर आप master होना चाहते हैं तो आपको motherboard की रिपेरिंग के जो रूर पकड़ना पड़ेगा और motherboard को समझना पड़ेगा चलिए चलते हैं अपने topic को ऊपर अपने video को ऊपर आज हमारा जो demo class है यह हमारा तीसरा lesson है और इस lesson के माध्यम से मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि हमारे पास यह सारी video मैंने जैसा ही पहले बताया कि नए लोगों के लिए है इसलिए आप नए लोग इस video को अच्छे से देखें एक बाद दो बाद तीन बाद देखें यह और भी ऐसे लोगों जो trend है लेकिन फिर भी काफी चीज नहीं जानते वह भी हमारी video के माध्यम से सीख सकते हैं और update हो सकते हैं अब दोस्तों चलो चलते हैं मैं वीडियो में आंगे बताता हूं कि आज हमारा जो topic क्या होने वाला है और हम क्या topic को उपर हम लोग सीखने वाले हैं वह mobile phone की पहचान mobile phone की पहचान कैसे करते हैं दोस्त हमारे पास कोई भी mobile phone आता है उस mobile phone को कैसे पहचानते हैं कि यह mobile phone कौन था है कोई बी प्राबल्म लेकर गया तो और यह छो wait इसमें से देख कर के बता सकते हो सब्रीयल वी कंपनी के मपाइल सब्कूरण तब यह बोलोगे क्योंकि आपने पीछे से देख रखा है तो यह real me company का mobile phone है लेकिन market में जाओगे अगर आप बोलतो हमको real me mobile phone का combo देदीजिए अब तुमको कौन सा real me का अब बोलोगे हमको real me का mobile phone का UI देदीजिए हड़ी देदीजिए housing देदीजिए यह पार्ट देदीजिए फलाना धेमगाना अगर ऐसा कुछ बोलते हो तो भाईया वो कैसे तुमको पैचानेगा वो तुमको यही कहेगा आप वपस जाएए आप non technical person है या तो अपना सामात बे आपको नहीं सीखना बिल्कुल टेखनीकली और प्रोफेशनल तरीके से सीखना है चलिए चलते हैं हम लोग mobile phone की पैचान करना कि हमारे पास कोई भी mobile phone आता है दोस्त तो हम लोग mobile phone की पैचान कैसे करते हैं आज मैं आपको चार ऐसे master step बताने वाला हूँ उन चार master step के मार् mobile phone को बिल्कुल एजिली तरीके से भी्कुल साथ हार्ण पया आप mobile phone को पैचान सकते हैं और यह जान सकते हैं कि यह कौन सा mobile phone है उस mobile phone में lock लगा है उस mobile phone का combo टूटा हुआ है वो phone dead हो गया है वो phone damage हो गया है यदि किसी भी सूरत में तुमारे पास mobile phone आता है तो तुम mobile phone को पैचान जाओगे तो इस वीडियो को आप स्किप ना करें पूरा वीडियो देखें वीडियो ना समझ में आए तो एक बाद दो बाद चार बाद देखें अगर कोई प्रॉब्लम कोई परिसान नहीं आती है तो हमें हमारे नीचे देवए नंबर पर फोन करें और अगर इसी तरीके से पूरा कंपलेट मोबाइल फोन देपेरिंग का काम सीखना चाहते हैं पूरा मोबाइल फोन देपेरिंग के ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप आगर के ट्रेनिंग सेंटर को आगर के जोइन जब सकते हैं चलिए हम बात करते हैं अपने topic वो पार mobile phone की पहचान करना, सबसे पहली बात mobile phone को पहचानने के लिए सबसे पहला तरीका होता है, आपके पास कोई भी mobile phone आता है, तो mobile phone को पहचानने के लिए model number body में print होता है, वो mobile phone को model number body में print होता है, सबसे पहला तरीका, कोई भी mobile phone आया, उस mobile phone को model number body में print होता है, लेकिन वो बात आती है, बॉड़ी में तो प्रिंट होता है लेकिन उसमें लिखा होता है जैसे सैमसंग का फोन है तो उसमें लिखा होगा SM 135F ऐसा लिखा होगा आप सोचेज़ें 135F यह कौन का मोडल है तो हम लोग इसको पाइशाने के कैसे इसके लिए हमारी जो वेबसाइड बनी है जिस वेबसाइड का नाम मैं आपको बताता हूँ उस वेबसाइड का नाम होता है GSM Areena इस Webसाइड के मार्जम से आप मॉबाइल फोन के बारे में बहुत अच्छे से इंफर्मेशन ले सकते हैं पूरा पूरा मोबाइल फोन का इतियाज Google समाजिक सास सब पढ़ सकते हैं तो इस में से आप यह सा मरीना में जा करके इन सब चीजों को आप देख सकते हैं कैसे देख सकते हैं चलिए मैं आपको बढ़ाता हूँ अब हम लोग Google पर चलते हैं हम जैसा करके दिखाते हैं आप भी दो चार दस मोबाइल फोन रखिया करिए ताकि तुमको अच्छे तो समझ में आएगा तुमारे दिमागे भेजी में घुषेगा अब देखिए हम बात करते हैं कि मेरे पास मोबाइल फोन आया उसमें से लिखा था सैमसंग 132 35 F DS यह लिखा हुआ और आंगे लिख देंगे जैसे लिख जाएंगे तो देखिए हमने सिर्फ डाला सैमसंग SM 135 जैसा मदीना तो यहाँ पर खुल गया सैमसंग गैलक्सी A13 यह कौन का मोडल है यह वो मोडल है जो बोल चल की भासा में है आप कौन का मोडल खुल गया है सैमसंग गैलक्सी A13 आप देखिए भाई तुम्हारी जो यह वेबसाइड है यह इतनी बढ़िया और इतनी धांसू वेबसाइड है यह मोबाइल फोन के बारे में पूरा सब कुछ बता देती पहली बात तो क्या बता रही है यह सैमसंग गैलक्सी यह तेरा मोबाइल फोन है यह देख लो मोबाइल फोन दिखता कैसा है मोबाइल फोन के अंदर शाड़े 6 इंचे का डिस्पिलर लगा है पचास में का पिसल कैमरा है 3.6 जीवी का रह में यह कूरा इसमें से को आया था मोबाइल फोन यह मोबाइल फोन का डिमेंसेटी लिखा हुआ है वेड लिखा है 95 ग्राम को मोबाइल फोन है गलास लिखा है सिंगल सिम डूल सिम सब लिखा है IPS LCD लगा हुआ है और तुमारा 6.6 इंचे का डिस्पिले साइज है एंड्रोइड 12 है एक्सनॉस सीक् लगा हुआ है एक्सनॉस चिपसेट लगा हुआ है अक्टा पोरस वीक्यूल लगा है कैमरा इसका 50 मेरा पिसल का कैमरा है इतना दिया हुआ है यह सारा डिटेयल इसक अंदर साउं पॉमन फीचर बैटरी यह सारा सब कुछ लिख कर गया रहा है माई से ब्लैक वाइट पैच के कौन के कलर में आता है साब पूरा information लिकर के आता है तो इस information के माध्यम से आप mobile phone के बारे में पूरा इतियाद Google सब कुछ जान सकते हैं तो ऐस कोई भी मोबारील फोन आता है तो उस मोबारील फोन को मौडल अबर लिख करके आप ज्यासा मरीना पर सेल्च करेंगे तो ज्यासा मरीना आपको सब कुछ खोल देगा आपका मोबाइल फोन है आ याप भी अपने मोबाइल फोन के बारे में खुल लिह basically लिखो गूगल पर जाओ लिखो वीव वाई 17 यह सा मरीना खुल जाएगा नीचे इंफॉरमेशन खुल कर गया जाएगा पूरा डिटेल आपको पता चलेगा तो ऐसे आप क्या पता कर सकते हैं मॉडल बडी में पिर्ण होता हैं, जितने भी सारे जो नए परसन होते हैं, अगर जो मॉबाइल फोन रेपेरिंग में काम करना चाहते हैं, अब आप दोस्त चाहिए काम हार्डवे से काम करें यह सौप्टर, क्या काम करें? सब्सक्राइब पहले बार रेपेरिंग में एक बहुत अहम जरूरी होता है, वो होता है मोबाइल फोन की पैचान, क्या होता है, मोबाइल फोन की पैचान, अगर आप मोबाइल फोन को पैचानेंगे कैसे है, आपके बाद कोई भी मोबाइल फोन आता है, उस मोबाइल फोन को अपले कैसे पैचानेंगे, कि भाई यह सब्सक्राइब हैं सबस्क्राइब नई समझ दोग दोग तो बेचने के चकर में आपको उल्टा सीधा कोई भी चीद दे देगा जाओ लगाओ जाके घराब हो जाए कि तब भी तुम जे लोग नहीं घराब होगे तो मेरे बार वापस आओगे हम बदल के दूसरी देदेंगे या तो फिर हमको करेक्ट मॉडल बताओ तो इसलिए मॉबाइल फोन में से जितने नए सारे लोग उते हैं जो नए परसन होते हैं तो नए परसन के साथ में थोड़ा सा एसा इसू मैंने देखा हुआ आता है जो मॉबाइल फोन की पहचान नहीं कर पाते हैं तो हम आपको यह अपने एक्स्कीरियंस से बता रहे हैं कि हमारे बाद जो मॉबाइल फोन आता है तो हम कई से पैचान लेते हैं तो वैसा ही आप भी उसको पैचान सकते हो फिर इन फ्यूचर जब आपको कुछ दिन काम करते करते हो जाएगा तो आप उसको देखते ही पैचान सकते हो क्यों आप अपने एरिये में देखते हो कि जो अपने घर में थे मम्मे के पास था मेरे पास था किसी के पास था लेकिन जिस मॉबाइल फोन को आपने देखा ही नहीं है तो उसको हम कैसे पैचान सकते हैं मार्केट में देखा जाए तो आज की रेट में लाखों से जादा कशन करेंगा अगया नहीं की कि रहेंद दुसरी बात क्या है मौबाइल फूर्ण पह सामान खाले स्वलाइब कन दा या मंबाईब आपको ऐसे चिप्स बताने वाला हूँ जिस चिप्स के माध्यम से आप मोबाइल फोन को क्या कर सकते हैं प्रैचान सकते हैं उसका इडिन्टिफिकेशन कर सकते हैं जैसे सबसे पहला तरीका मोबाइल फोन का मोडल नमबर बॉड़ी में प्रिंट होता है मोबाइल फोन का मोडल नमबर जो होता है वो बॉड़ी में प्रिंट होता है कहां पर प्रिंट होता है यह बॉड़ी का जो पीछे का हिस्सा होता है यहां पर मोडल नमबर क्या होता है प्रिंट होता है आप उसको देख के समझ सकते हो कि इसमें से कौन तर नमबर है आप इसमें से देख सकते हो बिल्कुल अभी देखें नहीं बिना फोले नहीं लिखा तो अभी दुख जाए यह दूसरा भी तरीका आता है किसका मोबाइल फोन है समसंग का मोबाइल फोन है तो इसमें से पीछे बॉड़ी में लिखा है समसंग M317F अब हमको यह समझ में है कि M317F यह कौन सा मोडल है क्योंकि मार्गेट में कर M317 बता होगे तो वह M317 नहीं जानता अब 317 क्या है बोल चाल की भासा अलाग है बाई घर में हम रहे इते हैं तुमको कोई भी पपू पपू बोलता है लेकिन हमारा पपू थो इन नाम है हमारा तो नाम कुछ और है तो हमारा तो वह नाम लिया जाएगा यह टेक्निकल नाम है तो उसी तरीके से क्या है अगर य सकते है हैं तो दो आया है तो हमारा अचाल कने में आम जाएगे इसके लिए हमारी वेबशाइट बने होती है यह सबसे पहले उसकी यहां पर लिस्टिंग होती है यह उस मोबाईल फोन को पूरे रर्ड के अंदर बताता है को भी वही चीज आनी चाहिए ताकि हम फोन के अंदर बहतर क्या इस चीज को समझ सकते हैं यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर हम लोग टाइप करेंगे समसंग म 317 फो आंगे लिखेंगे जीए सम अरीना जैसे हमने यहाँ पर डाला कि समसंग म 317 तो यहाँ पर खुल गया समसंग गैलेक्सी M31S यह मोडल काउन सा है M31S है अब जो M31S मोडल है तो हम लोग क्या करेंगे कल को अगर हम लोग इसका सॉप्ट्रे डालेंगे तो गूगल पर लिखेंगे समसंग M31S प्लस फाइल यह कल को बजार में कामबो लेने जाएंगे तो वहाँ पर M317 बोल लोगो तो इसका दिवार चकरा जाएगा वो बोलेगा अगर युवाई मांगना है पत्ता मांगना है हाउजिंग मांगना है बॉड़ी मांगना कुछ भी मांगना है तो आप जब अंड्रोइड 10 में आया था अंड्रोइड 12 तक यह जा सकता है इसके अंदर 118 GB तक का स्टोरेज है शाड़े 6 इंचे का इसका डिस्पले रेशियो साइज है 64 मेगा पिक्सल का कैमरा लगा हुआ है 6 8 GB रैम वेरियंट में 6000 मह की बैटरीय 25 वाट का फार्स चार्जिंग है न अब इसके माध्यम से देख सकते हैं ठीक है 30 जुलाई 2020 को आया था अवेलवल स्टेटस यह बता रहा है 5.9 203 जराम को मोबाइल फोन है सिंगल खेमर सूपर अमोले डिस्पलेश के अंदर यूज करी गई है डिस्पले साइज कौन था यह भी आप देख सकते हैं शाड़े 6 इंचे का भी मोबाइल फोन है इतना रेशियो में वीडियो को बनाता है गोरिला गलास 3 लगा हुआ है एंड्रोइड टेन चिपसेट एक्षेन एक्षण सीप्यू लगा हुआ है कौन था लिगा हुआ है एक्षण सीप्यू लगा जो 10 एनम की हमको नैनो मिनेट्स की इस पर प्रोसेसिंग स्पीड देता है आपका पूर है आठ भुजाएं इसकी आठ अपली एसन को एक साथ में चला सकता है आपको फोन फोन फ्लो हैंग नहीं होगा उसके बात ग्यूमाली लगा हुआ सपोर्टिंग यह फटाएंट में योफस चिप लगा हुआ है इसके अंदर तीन कैमरे का सिस्टम दिया हुआ है लएडी फ्लैज है वीडियो फोरके तक दिच वीडियो रिपोर्ड कर सकता है एसी बइस है एस्दिया दिया हुआ हुआ ह बहुत ऐसे फोन आदे जिसमें 3.5 mm नहीं आता है उसमें खाली टाइप C के जाएगा आता है यहां पर ऐसा इंफरमेशन लिखा होता है वाई वाई है यह पूरा बैटरी 6000 एमेट 25 वाट ता चारज है साड़े तो पांच वाट रिवर्स चारजिंग दिया हुआ है यह मोबाईल फोन पावर बैंक की तरह अभी कांगा सकता है इस फोन तुम दुज़रा फोन भी चार्ज कर सकते हो केभल के माध्यम से इसको रिवर्स चार्जिंग बोला जाता है यह कौन ते कलर में आरा यह थे नहीं तो इसके अंदर पूरा है यह हुआ तो इस पास बॉड़ी में प्रिंट नहीं है तो मेरे बाद मोबाइल फोन आए उसमें बॉड़ी में प्रिंट नहीं है अगर बॉड़ी में प्रिंट नहीं है तो उसके लिए आप क्या करेंगे सेकेंड तरीका यह आपके पास दोस्त मॉबाइल फोन आता है ओपो रियल्मी का किसका मोबाइल फोन में कोई दिक्कात आ जाते है या उसको टेक्निकली इसू है उसको देखना है हम मॉडल नहीं पहचान पाते है तो हम लोग ओपो रियल में के लिए आपको एमर्जिंसी में जा करके वहां पर पोड डाल करना होता है 89988 जैसे मोबाइल फोन में डोलेंगे 899 rated जैसे में मोबाइल भून इसे जाने कपма Lee wait हमने उल्सरों ऐसे कुला सिक्सिर्ट कोल्म कालिंगदा करें आवं किखिए आघेमी यहां पर करेंगे तो जैसे जैसे डालेंग तो बनुक्य हमारा Engineering mode खुल जाएगा क्या खुल जाएगा Engineering mode में से अगर आप देखेंगे तो यह आपस Software Version लिखिया रहा है तो उपर लिखिया रहा है RM16005 क्या लिखिया रहा है RM16005 सब लोग मुबाइल फोन में अपना Google खोलो फटफट फट और उसमें लिखो RM16005 GSM Arena RMX Google खोलना तुम कहीं से भी खोल लो Chrome खोल लो Google खोल लो सहीं से भी खोल लो RMX 1805 RMX 1805 GSM Arena आप Google पह जाईए वहाँ पर लिखेंगे RMX 1805 GSM Arena जैसे आप लिखेंगे तो वहाँ पर खुल जाएगा आप उसमें खोली है मैं इसमें भी खोलता हूं आर एम एक्स आजे अठारा जीरो पाँच यह समरी ना आपके साइड खोल जाएगी हाँ आप देखिए हमारा कौन सा मॉडर रियल में टू मॉबाइल फोन दो अजाए ठारा का एक तो असट गराम फेरों है फोल जी तक है फाइव जी नहीं है इस करना क्वालिकाम प्रोसेसर लागा है यह पूरा डिटेल इसमें खुल गया समें खुला की नहीं खुला हाँ अब यह आमारे पास मॉबाइल फोन तो हम लोग इसके बाद हम से हम लोग क्या कर सकत है कि इसका इंफॉर्मेशन निकाल लेते हैं कि महला कौन सा मॉडल है अब जैसे मेरे पास यह मॉबाइल फोन आया इस मॉबाइल फोन में लाग तोड़ना है फारपी लगा है कुछ भी ऐसा लगा है अब हम जो सौफ्टर करेंगे तो सौफ्टर करते हैं समय कंपूटर को बत सकते हैं कि यह मॉबाइल फोन नका कौन सा मॉडल है तो ऑक कोई भी मॉबाइल फोन आयगा तो ऑप जी कांडिक आर欸 स्टार है जीरो स्टार है लेकिन यह कोड्स अभी मोबाइल फोन में से काम नहीं करता हाँ अब देखे इसके लिए आप क्या करेंगे गूबल पर जब को मेरे समसंग का फोन है समसंग मोबाइल फोन के अंदर हमको क्या मलूम करना पड़ेगा कोड़ पता करना पड़ेगा वर्जन यह भए लिके रहा है लिक। आ ह्नका एंस पर फalta क working कट्व दोस मैंने आपको चेनिकल तरीका बता है क्या बता कीजिए अब फोन इसमसंग का कोई लिए वी मोबाइल फोन आता है तो जिस में सेšपोर्टिंग करता है तो उसमें से स्टार है, जीरो-स्टार-फ्रेस करते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे उसको यहां से... देख पाएगे. यह हमा रहता है . कि 이게 Samsung में काम करता है, यह हमारा OR folk Reality के मenti काम करता है . आप देखें, यादि हमारे बाद कोई दूसरा MPHon आ जाता, तीसरा मैं आपको तरीकाолотा ओन यादि कोई भी लीवो का, टेख्णो का,!.. iFINnice का या कोई और भी मोबाइल phone आ जाते हैं तो इसमें आपको क्या करना है आपको camera open करना है क्या करना है अपको फिक खीछना है फिक खीछने के बाद आपको details में जाना है वह आपँ भी आपको mobile phone के बारे में पधा चल जाया आप कोई भी mobile phone फोटो कैच्चर करेंगे डिटेल में तो भी मॉडल मॉडल नंबर के बारे में पता कर सकते हैं तुम अपना फोन दिखाए जरा यह तरीका किसी में और नहीं भी रहता है अब जैसे हुआ मॉबाइल फोन में हमारा पासवड लगा है आप लगाक टो हम लोग इससा कमरा कूल झाले हें एक फोटो तो को पनुने के बाद ऊपर उपर देखिए आई जैसा प्ड ग्याता है मनिस экспер यहां पर जब आप क्लिक करेंगे तो यह देखो यहां पर कहीं अगर आप देखेंगे तो यहां पर लिक्या रहा है वीवो वाई सतरा एस लिक्या रहा है अब हम लोग क्या करेंगे यहां पर हम लोग टाइप करेंगे वीवो वाई सतरा यह सा मरीना जब यह वाई 17S जो मॉडल है इस मॉडल को हम लोग ओपन करेंगे यह मॉडल दे को पूरा मॉबाइल फोन खुल गया सेम इसी तरीके से मॉबाइल फोन इंफॉरमेशन पूरा खुल गई उसके बाद इसके अंदर 2 अक्टूबर 2023 को आया था और यह यह भी LTE मनल 14 सिटंबर 2023 और इसके अंदर मेडिया टेक का सीप्यू लगा है अंडरोड वजन 13 से साल हुआ है तो इस तरीके से हम लोग मोबाइल फोन में से फोटो कैप्चर करके देख सकते हैं अब यह मेरे पास कस्टूमर आया कस्टूमर कहता है इस मोबाइल फोन लाग खोलना है तो मर्केट में जाओगे तो मर्केट में वीवोग अकांट सो फोन बोल दोगे तो वीवो को नहीं देगा, उसका मॉडल नमबर बना पड़ेगा, वाई सतराइस कैसे हमने फोटो कीचा फोटो कीचने के बाद डिटेल आ गई डिटेल में जा कर गए उसका इंफोर्मेशन हमको पता चल जाता है जिससे हम लोग उसके बारे में पूरा जानकारी ले सकते हैं एक तो यह तरीका होता है अब देखे मैं आपको अगला तरीका बत पता चल जाता है अगर आपके पास कोई भी मोबाईल फोन डेट हो गया गिर गया पतक दिया गया मला चालू नहीं हो रहा है अब इसमें तो ना कोड काम करेगा ना सोफ्टर काम करेगा कुछ लिखाई नहीं दे रहा है तो ऐसी कंडिशन पर आप मोबाईल फोन का बैटरी निकालिए क्या निकालिए फोन खोलेंगे तो बैटरी का मॉडल नमबर लिखा होता है जैसे यह बैटरी लिखी तो इस बैटरी किसमें लगती है एक बैटरी कम से कम दो तीन मोबाईल फोन में सपोर्ट कर जाती है ऐसा होता है इससे क्या होता है कि आप यह बैटरी को रख सकते हैं और फोनों में भी लगा सकते हैं लेकिन हमको यह कंफ्यूजन आएगी कि भाई हमारे पास जो मॉडल है रेडमी 8 है कि 8 है यह कैसे पता चलेगा तो इसने सज्जेस्ट किया कि दो फोनों में बैटरी लगी है आप क्या गूगल पर जाईए गूगल पर दोनों का जियर समरीना देख लीजिए रेडमी 8 अभी देख लीजियो एक तभी देख लीजिए तो इससे बैटरी से हम लोग पता चल जाता है जैसे मैं तुमको एक बैटरी देता हूं बील्पी 617 सब लोग गूगल खो लिए मेरे पाक बैटरी आगे फोन आगया डेड़ फोन आया तोड़ पोड़ दिया कस्तूमर लेकर आगया उसमें लिगा बील्पी 617 अब आप लोग क्या करेंगे गूगल पर जाएंगे गूगल पर जाने के बाद हम लोग सर्च करेंगे अब आप बील्पी 617 आइसे नहीं सब्सक्राइब गूगल में जाओ गूगल में लिको बील्पी 617 जैसा मज़िन लिए बील्पी 617 मॉडल नेम बैटरी मॉडल नेम बैटरी मॉडल नेम आगया है नॉडल नेम यंडी ought तो में बील्पी 6 आडरा क्या लिगडेजा दीर नेम डे आओ पर गूछे नहीं संद्टराइब अब ये बैटरी ने अब देखेंगे तो यहाँ पर ये भैटरी में लग जाती है में किस में लग जाती है है तो ये नीचे के साइडों में खोलने लगणा उसके बारे में अब ये बैटरी दो तीन टीन फॉनल में पीछे में जाना पीछे में जाना है . तो आप लोग क्या कर सकते हैं आप बैटरी को मॉडल नम ऐसा हमको तब सिकाइद में दिखता था थी जैसा किसे ने फोन पढ़क दिया फोन तूट गया जै डैमेज हो गया काम को आम वह भी बोसी हो गया पूरा फोन खराब हो गया लेकिन अलगा ता वाइबरेट करता है चा इस बैटरी मोडल नमर आपको क्या करना गूगल पर जाकर गहीं जैसे लिखा है लिखा बीयंद थार्टीवन बैटरी मोडल नेम ऐसा लिख करके जैसे सेर्ज करते हैं तो पूरा इंफ्टोब्स न हमारी क्या हो जाती है आ जाती है एक तो यह तरीका होता है एक तुमारा और मैं तरीका बता हूँ, Google Lens से, किसे होता है? Google Lens, Google Lens का मतलब होता है, आपके बाद जैसे ये Mobile Phone आया, इस Mobile Phone को उल्टा पिछे, दो बार फोटो कैप्चर करना पड़ेगा, आप Mobile Phone खुलिए, खोलने पाद मुवाइल फोलने पाद यह यहांतो के फोन आप इ jurisdiction के अ कि memo मौड़ा यह उलायिए गल्ग मुचुट हाफ़ प्लज अजय लिए तो हीज Jaad ओफ ने लगता है मिअना डिली प्षायाां हिपार, व्लीकिल मेर्य कंहिते धार साप्ट करेंगे तो निशे अगर आप देखेंगे तो यह पर सजेशन करने के देता है कि रियल में टू मोबाइल पोन है कौनता है हाँ आई साथ का यपार हो जाता है लेकिन फिर हमको थोड़ा सा समझना भी पड़ता है हाँ यह नहीं मह आसर इसका बेक पैरनल दीया हुआ है में आपको InnoQ के हैं अपनी तरीके दिए जब आप मोबाईलनों को करेंगे रिंग वन को और सब्सक्राइब को सही तरीके से नहीं पैचान कर पाएंगे तब तक आप मोबाइल फोन को उसके अंदर आपको रिपेर करने में प्रोब्लम आएगी आएगी इसलिए फर्स जो रिपेरिंग के लाइन में से जो पहले जैसे पहर रखते हैं तो हमको सबसे समस्या यही आती मोबाइल फोन के अलग अलग तरीके के फोन आते कोई हमारी तरीके से फोन बनाने के लिए नहीं आता हूँ अपनी तरीके से आप अपना मोबाइल फोन बनाने के लिए आता है अब जो भी फोन आएगा तो उसको हमको पैचानना आना चाहिए अगर नहीं पैचानना आएगा तो कल को हम बज क्यों डेट का दिया तुमने तरीका गलत अपलाई का दिया उसको तो इस बात से थोई न मतलब है उसको तो अपने काम से मतलब है तुमको डिसाइड करना है कि तुम उसमें क्या चापने वाले हो इसलिए आप पर्टिकुलर मॉडल को अच्छे से पहचान लीजिए ठाकि कि तुमने लीजिए वेलो